नमस्कार दोस्तों, नोकरीग्यान यूटूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है तो दोस्तों, जैसा आप देख पा रहे हैं, HSSC ने रात में भेजे दो नई नोटिस कल रात में HSSC की वेब साइट पर दो नोटिस डाले गए हैं इस वीडियो में हम उसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं अगर आप इंट्रेस्टिड हैं, तो वीडियो में लाश तक बने रहे हैं और हाँ, अगर आप HSSC ग्रूप D का फॉम भरा है आपने और हर्याना पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़ जाएं क्योंकि हम आपके साथ जोइनिंग तक साथ रहेंगे और HSSC की पल-पल की अपडेट आपके साथ सेयर करते रहेंगे तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना टाइम खराब किये तो जैसे आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये hssc.gov.in ये ओफिशल वेबसाइट है हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन की, जैसे हम गूगल पर इसे डालते हैं तो ये एक नई विंडो खुल कर आते हैं जो की हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन की ओफिशल वेबसाइट है इसमें हम नीचे चलते हैं तो जो पब्लिक नोटिस में हम जैसे क्लिक करते हैं एक विंडो खुल कर आती है तो ये कुछ नोटिस आया है यहां पर क्लिक करके देखते हैं क्या है इसमें जैसे आमी से करते हैं तो ये मैं पहले ही डाउनलूड कर चुका हूँ इसके बारे में मैं आपको बता दूँ तो जैसा आप देख पा रहे हैं तो जैसा आप देख पा रहे हैं दोस्तों ये हर्याना स्टाप सेलेक्शन कमिशन की तरफ से नोटिस है नोटिस पोस्ट्पोनेंट ओफ इंटर्वू एंड वाइवा वो इस ठीक है इसमें दिया क्या गया है इसमें बताएं ये गया है कि भई पीजटी सेंस्कर्थ के लिए जो इंटर्वू होने वाला था 1310-2018 को वो किसी कारनवस एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन वो अभी पोस्ट्पोन कर दिया गया है तो जैसे ही कोई डेट फिक्स की जाती है उसके लिए नोटिस डाल दिया जाएगा तो इस नोटिस में तो सिर्फ इतना ही था ठीक है तो अब चलते हैं दूसरे नोटिस की तरफ तो दूसरे नोटिस के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों जैसे हम result के section में जाते हैं आप देख पा रहे हैं result के section पर जैसे ही क्लिक करते हैं एक नया window खुल कर सामने आता है तो जैसा आप देख पा रहे हैं जो advertisement number 7 slash 2015 category number 5 name of the post final result for the post of draft man draft man का क्या है की result गोसित कर दिया गया है तो इस पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं ये download होना शुरू हो जाता है ठीक है तो दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हैं हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन की तरफ से base number 777 sector 2 पंसकुला ये www.hsasas.gov.in की तरफ ते announcement की गई है final result for the post of draft man for advertisement number 7-2015 category number 5 तो इसमें ये दिया गया है जो total vacancy थी इसके अंदर category number 5 advertisement 7-2015 draft man के लिए total 165 post थी general के लिए 42 post थी एक post others के लिए OBC के लिए जैसे जो दे रखी हैं ये total 49 post ऐसे थी 42 जनरल के लिए थी तो इसमें आप अपना roll number जो है वो चेक कर सकते हैं general waiting के लिए इतने बंदे डाले गए हैं SC के लिए 20 post SC waiting इतने बंदे हैं BCA के लिए 20 post थी BCA waiting में इतने बंदे डाले गए हैं तो ये सारी चीज़े आप इस पर देख सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बता दिया है ठीक है दोस्तों तो ये सब दो notice डाले गए थे आभी रात में SSSC की website पर तो दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते हैं next वीडियो में एक नई information के साथ तब तक के लिए जहिन